आज हम लोग प्लास्टिक मनी के बारे में समझते हैं जिसमें ATM आता है, ATM को basically credit card और debit card में divide करते हैं, इनमें क्या आंतर होता है, और ATM पर लिखते होंगे, visa, mastercard या रूपे लिखा होता है, इनमें से कौन सा better होता है, और भारत सरकार ने और RBI ने किस नियम के ताथ, mastercard को नए card issue करने पर ban लगा दिया है, देखे, ATM जो होता है, इसका पूरा नाम होता है, automated tailor machine, इसकी खोज 1967 में इंग्लाइड में की गई थी, लेकिन खोज करता का नाम था, John Sephard Boren, इनका जनम 1925 में भारत के Megalair राज के C-Long में इनका जनम होता है, तो इनके खोज करता, अगर इनका दे पैसा खुद के bank में जमा पैसे को निकालने का एक रास्ता होता है, card और किसी भी type की ATM में तो पैसा नहीं होता है, हमारे account में रहता है, account में खर्तम ATM किसी काम का नहीं रहता है, पहले जमाने में क्या था, कि पैसा निकालने के लिए आपको bank में जाना पड़ता था, वहाँ withdrawal प्रॉल फर्म कर भर के दीजे, तो bank देगा, या फिर आप चेक साइन करके दीजे, किसी भी bank में तो आपको पैसा दे देता था, इस सिस्टम की एक अच्छाई थी, कि ये secure रहता था, hack वगरा नहीं होता था, लेकिन इसकी सबसे बड़ी खराबी थी, ये तब ही काम करेगा जब bank खुला रहता था, और इसमें proceed करने में काफी लंबा टाइम लगता था, चेक से तो काफी लंबा टाइम हो जाता था, और संडे के दिन officially bank बंद रहते हैं, छुटियों के दिन, तेवार के दिन, रात के टाइम पे, तो आप इसे 24 घंटे नहीं bank पैसा निकाल सकते थे, तो इसी के लिए ATM काम आया, ATM के लिए क्या है कि आपको bank में नहीं जाना पड़ेगा, अब एक bank को setup करने में काफी खर्चाते हैं, उसकी buildings, उसका power backup, उसके staff, management काफी खर्चाता है, जबकि ATM बैठाने में कुछ नहीं जाता है, एक branch जितने में बैठ जाता है, उतने में 50 ATM प्रद्यम हो गया, ये दिन रात पैसे निकाल सकते हैं, इससे 24 घंटा और सातो दिन निकाल सकते हैं, 365 दिन आप इससे पैसे निकाल सकते हैं, तो ये काफी अच्छा फायदा हो गया, इसमें भी हम उतना ही पैसे निकाल सकते हैं, जितने अपने अपने अकाउंट में, आप credit card आपको नहीं देता है credit card लेने के लिए कुछ आपको terms and condition होते हैं उसको fulfill करेंगे तभी मिलता है debit card जादे secure माना जाता है credit card के तुल्ला में क्योंकि debit card पर आप देखेंगे कई security होती है 16 अक्षर का तो पहले इसका आपका ATM card number होता है फिर उस पे expiry date यह पता होना चाहिए पीछे जो होता है card verification value यानि CVV number एक sticker site के उस पे तीन अच्छर लिखा रहाता है यह security label जो होते हैं उतने मजबूत नहीं होते क्योंकि अगर आपका ATM card साड़क पर गिर गया तो जो माई मिलेगा उसको यह तीनो security तो पता ही चलगे ATM number expiry date CVV number लेकिन जब वो पैसा निकालने जाएगा तो उसको पीन की जरूवत होगी जो आपको memorize करके रखना पड़ता है याद करके तो आप ही को पता है तो पीन जब तक नहीं डालेंगे पैसा नहीं निकलेगा लोग पैसवा निकालने के बाद ना इंडिया में क्या करते है कोई नहीं देगरा ना कट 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 कर दाबेंगे 20 बार संतुष्टी के लिए आप कोई नहीं निकाल सकता है वह ATM मशीन केवल एक ही पर काम करती है एक पासवर्ट डाले तो आप ही का ATM क्यों नहीं दुबारा पिर पैसे निकालेंगे तो पासवर्ट मांगे ग होती है अब देखें मान के चलिए वह इंसान आपका ATM में लिए उसको ATM में जाके कहता है वह पीन को सोचता है चेंज कर दे फारगेट पीन करके वह चेंज करना चाहेगा तो फिर उसके लिए भी रास्ता है कि जो आप अपने बैंक में मोबाइल नंबर दी होंगे उसी मोब पर one time password यानि OTP आएगा वो 10 मिनट में expire हो जाता है OTP सिंगल टाइम के लिए होता है तो इसमें काफी security होती है without आपके permission इसे नहीं ले सकता है लेकिन credit card में security थोड़ी सी मतलब compromise हो जाती है अब हम credit card को समझते है credit card क्या चीज है पहले के जमाने में हमें loan लेने के लिए अप साल भर में बारा पुचे साथ परसेंट ले लेगा और बैंक में जाएगा तो 10 से बारा परसेंट वो साल भर का लेती है तो बैंक का loan काफी सस्ता होता है लेकिन लेने में बहुत जमिला होता है 15 से 20 दिन लग जाएगा आपको 50,000 रुपे की जरूवत है एक हपते में आपक इसे सब को सुल्याने के लिए एक ऐसा फॉर्मूला निकाला गया कि हचाक से आपको क्या मिल जाए लोन मिल जाए करजा तो हचाक से लोन देने वाले काड को कहते हैं credit card इसमें आपका पैसा नहीं है याद रखेगा पैसवा लोटाना पड़ेगा तो जो बैंक से जाके गहंटा जब जाहें वो लोन निकाल सकता है वहाँ पर लेकिन इसमें भी लोन की लिमिट होती है शुरुआत में कम लिमिट दिया जाता है पचीस अजार का धीरे दीरे उसको पचास अजार एक लाग दो लाग ऐसे करते करते तीन लाग तक के आपको लिमिट को credit card में दे द पर लिमिट करता है जादे पैसा है या कम पैसा है मतों ओवरॉल 30 से 40 दिन रहता है कितना अच्छा है मन के चले हमें 50,000 की इमर्जेंसी में जरूवत पड़ी बैंक से लोन लेने जाएंगे ब्याज लेगा हमको अपने रिस्तेदार से मांगेंगे तो एहसान थोप देगा ह 40 दिन बाद हम बैंक को देंगें बैंक भी हमसे ब्याज नहीं लेगी तो ये काफी अच्छा होता है क्रेडिट कार्ड अब क्रेडिट कार्ड की भी कुछ अच्छाई या कुछ खराबी होती है ये आपको जान बुझ के दिया जाता है आपकी आदत बिगाड़ने के लिए अब इसकी कुछ अच्छाईयां समझते हैं देखिए क्रेडिट कार्ड में हमें कैस बैक अकसर मिल जाते हैं ओफर या आप 100 रुप्या का सामान खरीजेए 10 रुप्या कैस बैक मिल जाएंगे तो डेविट कार्ड की तुलना में क्रेडिट कार्ड पर जादे ओफर मिलते है इसके साथ ही इस पे कुछ reward points मिलते हैं और अकसर ऐसे offer आता है कि अगर आपको credit card के 100 points हैं तो आप ये समान खरीद के लिए जा सकते हैं तो पैसे नहीं उसे points चाहिए अब ये points कैसे आते हैं तो points को earn किया जाता है जैसे आप जब ही credit card से कुछ shopping कीजेगा तो आपको 2-4 points मिल जाएंगे तो ऐसे-इसे points collect करके अगर आपके पास 100 points हो गए तो आपको तो 100 points खरीदने के लिए पैसे नहीं न देने पड़े आप किसी और चीज को खरीदे थे वो आपको ये चाहिए offer दिया था अब जब ये collect हो गया तो इसका यूज करके आप कोई और चीज भी ले सकते है इसके साथ आपको कभी कुछ bonus coupon मिल जाता है साथ ही कभी flight ticket या फिर कोई भी booking कीजिएगा credit card से तो ज्यादे सस्ता होता है David card से थोड़ा महंगा होता है और flip card और Amazon पर भी देखिया कभी offer आता है कि credit card पर लीजेगा तो 5000 और चूट मिल जाएगा David card पर चूट नहीं मिलता है साथ ही कुछ ऐसे भी चीज़े होती है जो जिसका payment केवल आप credit card से ही कर सकते है वो David card से पैसे ही नहीं लेते है हलाकि ऐसे चीज़े काफी कम होती है लेकिन वहां restricted होती है तो यहां तो credit card का फाइदा है लेकिन main काम क्या होता है credit card आपको भीगाने के लिए दिया गया रहता है बैंक चाहती बैंक को income आपके आफीस होता है आप जितना लोन लिजेगा ब्यास दीजेगा बैंक को पैसा हो जाएगा वो credit card के थुरू आपको कैसे करते हैं देखिए इसके कुछ घाता समझिए आपको credit card में पैसा आपका नहीं है इसलिए गलती से भी इससे आप cash मत निका लेगा क्योंकि cash निकालने पर penalty fees काफी जादे लगती है हाँ इससे आप shopping कीजिए billing कीजिए cash निकालने से बेटर है उसी इनसान से पुछे कि भाईया तुमको कितना चाहिए 2000 लाओ हम credit card से payment कर देते है cash निकालके 2000 मत दीजे वरना cash withdrawal penalty charge लगता है पहला दूसरी खराबी अग billing करने गाए 20,000 का समान खरीदे तो आपको billing दिखा देगा 20,000 का ता आप देख लिए 20,000 है न अब इसमें आप swipe कीजिए card को और swipe करने के बाद पैसा नहीं कटेगा आपको इसमें pin डालना पड़ेगा pin डालके आप card निकाल लीजिए आपका 20,000 काट गया लेकिन pin डालने की shopping करके खचाक खचाक निकाल लेगा तो आपका अगर credit card गाएब हो जाता है तो इसको बहुत concern के बाद है इसलिए credit card को तुरद बंद करना चाहिए debit card गाएब भी हो गया तो pin नहीं पता है तो किसी काम का नहीं है इसलिए आप देखेगा debit card की तुलना में credit card को बंद करना या block करना काफी आसान होता है इसके साथ ही आपके खर्च को बढ़ा देता है जैसे मेरे debit card में अगर 10,000 रुपई है तो हम चाह के भी 11,000 का सामान नहीं खरीद पाएंगे सापिंग करने गए तो मन मार लेंगे या 10,000 रुपई है चलो 9,000 का खरीदते हैं एक हजार इमर्जेंसी के लिए रखते हैं लेकिन अगर credit card रहेगा तो कहेगा हम रहा तो लिमीट है मैं 50,000-60,000 एक लाग तक का तो बैंके देदेगा तो जहां 10,000 का खरीदना चाहिए वह 10 तरीक तक salary खतम कर देंगे उसके बाद हो credit card पर घूमने लगेंगे खर्चा करते हैं तो इसे आपके खर्च को बढ़ा देता है और आज कल का modern culture में लड़का लड़की के matter का फायदा bank भी उठा रहा है नया नया जिसका job हो रहा है या या यंग एस्टर को credit card दे दो अब credit card में जाएगा उसको gift देगा अब gift पहले क्या था पापा पैसा नहीं भेजे है बैंक में नहीं है क्या करें अब ही देखता है ससरा birthday आ गया है credit card है घचाक से लगाओ 40 दिन बाद पापा अगले महिना का पैसा पहचेंगे उसी में adjust कर देंगे ले जाओ उसको gift दे दो उसको party अब बताइए अगर आपके पास debit card रहेगा और debit card में मान के चलिए आपका 500 रुपए यह तो आप इसको और 3000 का gift कैसे दीजे तो पापा को फन कीजेगा बैंक में पैसा लगा दीजिए तो पापा तीन दिन बाद लगाएंगे तब लेका थोड़ पे का थोड़ रंग ना च तो जो 500 रुपए बता तीन हजार इसको क्या गया दूसर रुपया का ठोड़ रंग ली ठोड़ रंग लेकर आएगो दुखोंची बॉर्डर बना देती है सब कर्या रंग सेंगा ताकि और भब के ऐसे इसे सब पुता गया इसका इसका इसे समया कि क्रेडिट कार्ड में ख अच्छे से रही है डेवीट कार्ड में जतना पैसा उतने खर्चा कीजिए उस्यार बनिये क्रेडिट कार्ड में गिफ्ट देने की जरूवत नहीं है देखिए यह कितना भी गिफ्ट देदो सारे स्टूडेंट से कहते हैं आप चाहें कितना भी सौपिंग करा दो महेंगे से महेंगा गिफ्ट देदो आप टेडी बियर देदो जतना मर्जी महेंगा से महेंगा टेडी बियर दो वो इससे नहीं खेलेगी जब भी खेलेगी तो वो आपके करियर के साथ खेलेगी और जिंदिगी बरबाद करेगी उ यादे तर जिसके पास teddy bear रहता है न दोशरे को सब्हस जाए कि थि और फोद नहीं हमागों को जोआ से चांज संवे चाता है सोचता है कि दॉसे रुप्या में पहले इन्वेस्टमेंट करके देखते हैं कि सेयर हमारी और आएगा कि नहीं जब देखेगा हो ठीक था का रहा है तो दस रुप्या के चालीस वाला डेरी मिल धीरे धीरे इन्वेस्टमेंट करता है खेर हम लोग टॉपिक पर आते ह हैं plastic money कह जाता है अब क्रेडिट कार्ड हो या डेविट कार्ड हो यानी ATM पर आप इसके बैंक का आपना नाम तो देखे होंगे जैसे यहां union bank है अलग अलग बैंक हो कह है जैसे कि रूपे अब देखिया गा तो रूपे का भी प्रचलन बढ़ गया लेकिन ये बहुत जादे जबरजस्त यूज में होते हैं आखिर ये क्या चीज़ है सम तो समझ ये क्या चीज़ शुरुआत में जब बैंक ATM कार्ट को इंट्रड्यूस किया गया था तो जिस बैंक का ATM है जैसे ICICI का ATM है तो आप ICICI की ATM मशीन से पैसा निकाल सकते थे पहले अपना इसा हो गया कि किसी भी बैंक का ATM है किसी भी बैंक का ATM में घुजार दो लेकिन पहले अंसा नहीं था पहले जिस बैंक का ATM है उसी बैंक में वो काम करता था लेकिन जैसे जैसे पॉपुलेशन बढ में देख रहे हैं HDFC में तो निकलबे नहीं करें तो ऐसा पहले सिस्टम था मतलब एक दम शुरुवाती दोर में जब ATM की नहीं नहीं खोश थी तो एक सा होता क्यों था देखिए ध्यान से मानके चलिए कि किसी का SBI में खाता है मेरा SBI में खाता है और हम चले गए ATM पैसा निकलने पंजाब बैंक से उसमें ATM कार्ड घुजाएंगे तो उसको क्या पता कि हम कौन है हमने खाता है SBI में खुलवाए है मेरा नाम डेटा टीपी वगरा सब SBI को पता है काड SBI ने दिया हम उसको कोच देंगे उसको पते नहीं मसीन कोईगा कौन हो भई हम नहीं पहचानते है तुमकों पता ही नहीं चलता था क्यों कि यह बैंक वाले एक ही रास्ता है कि यह डाटा अपना सारा समान PNB को बताए अलग-अलग बै को पता चला गया SBI में सो सबसे अमीर आदमी पता चला किसका पासा तो उसको फोन करेंगा सर हम आपको जादे सुभिधा देंगे है कि नहीं तो उसको डिस्टरब करने लगए नहीं देखते है फोन करके कहेंगे सर नमस्कार मैं जहरीली बोल रही हूं ICICI बैंक से क्या मैं मैं आपको काट लूँ तो आप कहेंगे नहीं मत काटिए तो दिन बार फोन करके परसाम करते रहता है तो बैंक अपना डाटा दूसरे को नहीं देना चाहता है अब जब देंगे नहीं तो उपईशवा निकाले के देगा कई से तो इसी में काम आता है काड नेटवर्क काड से अलग अलग बैंक करते living है मानन के चलिए आप है एस्बि आई है एस्ट के पास तो इसबी आइ यह क्या करेगा काड नेटवर्क को वो मेरी सारी जानकारी दे देगा। जो मेरे card per network लिखा होगा। जैसे visa लिखा होगा, या mastercard या रूपे। तो मेरी जानकारी दो लोगों के पास चली गई। पहला चला गया मेरे bank जिसमें मेरा खाता है, दूसरा ये जानकारी इनके पास चली गई। अब इनका नियम होता है कि ये जानकारी किसी से साजहां कर ही नहीं सकते हैं, अब क्या होगा, कि मान के चली मेरा SBI में पैसा था, हम चले गए आपका Central Bank of India में से पैसा निकालने के लिए, तो Central Bank of India को मेरे बारे में पता ही नहीं है, और वो direct SBI से पूछ नहीं सकता है, और पू जानकारी वीजा के पास भी थी, तो Central Bank का ATM मेरे SBI से मेरी जानकारी नहीं मांगेगा, मेरे नेटवर्क से वीजा से मांगेगा, और वीजा उसको प्रोवाइड करा देगा, कि हाँ भया, आदमी ठीक ठाक है, पैसा इनके पास है, आप इनका पैसा निकालके दे दीजे, तो अलग अलग सुविधाएं देते हैं, आपका नंबर ब्लॉक करते हैं, ये सब करते हैं, इसके बदले में ये ही चार्ज लेते हैं, लेकिन ये बताते नहीं है कि हम 500 चौसर रुपिया सलाना आप से चार्ज जो ले रहा है, हम ले रहा है, ये क्या करते हैं, काड इस वर बैं अब जैसे मान के चलिए हमारा हम पैसा निकालेगा SBI से कहाँ पे PNB में तो पंजाब नेशनल बैंक जो है हम जैसे इसमें अपना काड लगाएंगे तो यह जानकारी किसे मांगेगा उसको पता है कि SBI का यह ATM है हमने जो इसमें लगाया है काड हो SBI का लेकिन SBI से मांगेगा किसको इसको पता ही कि SBI नहीं देगा तो यह किस से मांगेगा काड नेटवर्क से अब काड नेटवर्क मेरा मास्टर काड भी हो सकता है या काड नेटवर्क मेरा वीजा भी हो सकता है अब यह वीजा से काएगा कि पता करो तो किसे एकाउंट में है हाँ हाँ हमको पता है SBI में इनकाउंट नंबर है फला फला तुम सेब नहीं करना ATM machine किसी के data को सेब नहीं कर सकती है तो इसको बताएगा पैसा निकल लियागा यहाँ अब बात आती है कि इन तीनों में बेस्ट कोन है रूपे वीजा या मास्टर कार्ट इन में से बेस्ट कोन है तो देखिए ये US की क सकते हैं और इंटरनेशनल भी दे सकते हैं मतलब आप विदेश में से भी पैसा निकलना चाहिएगा तो हम दे सकते हैं अब जबकि भारत ने अपना रूपे कार्ड बनाया यह शुरुआत में केवल इंडिया में चल रहा था लेकिन रूपे कार्ड में भी एक प्लेटीनम क चलाएगा ही चलाएगा लेकिन रूपे लीजेगा तो आपको इस पेसल करना पड़ेगा है कि हमको इंटरनेशनल भी काम है हमको रूपे का प्लेटीनम दे अब लोगों के माइंड में भारत के लोग में स्वाफ करने की छम बहुत जादे होती देखिएगा कोई कार खरीद का काम है उसको हिंदुस्तान में जितना वीजा काड यूज होता है उसका 90% लोग बीदेश कभी नहीं जाते हैं लेकिना उनको बीजा चाहिए यहाँ पर अरे भाई वीजा आप लीजेगा तो हर महीने पास हर साल पास सो रूपया लेगा अले के जाएगा अमरीका लेकर र का उनका अपना पेमें गेटवे वो लोग यूज करते हैं तो आप लोग भी भाया रूपय यूज कीजिए दिखावे में मत रहिए दिखावे से कुछ नहीं होता सचाई छुप नहीं सकती बनावट के उसूलों से के खुसबू आ नहीं सकती कभी कागज के फूलों से तो आपको सौ आप मत कीजिए सिंगहासन पर बैठने की कोशिश ने कीजिए खुद राजा बनिये जहां बइठेंगे महीं सिंगहासन आजाएगा लोग वीजा चाहिए यहां पर तो इन तीनों में अंतर समझ में आ अब समझे यह बीदेशी कंपनी थे सब अब इन बीदेशी में सेव कर लेते हैं मेरा फोटो सेव करना था खीच के गैलरी में सेव कर लेते हैं लेकिन बहुत जादे चीज सेव करना था पेंडराइब में करते हैं उससे भी बड़ा हो गया तो हाड ड्राइब में सेव करते हैं और बहुत जादे पूरी दुनिया का डाटा रखना है तो ऐसा ऐसा बहुत जादे hard drive को save करने के लिए data house बनाना पड़ता है, बहुत बड़ा, पूरी building होती है ससुरा इतना बड़ा बड़ा जिसमें यह hard drive होता है, इसी में सब का data होता है, अब master card क्या था, उसका यह data वाला जो center था, इस ससुरा इंडिया में था ही नहीं, अब भा भारत का data भारत में ही रखना होगा, उसे data center भारत बनाना होगा, बिदेश नहीं ले जा सकते हैं उस data को, आप कहेंगे चला भी गया तो क्या होगा, हो जाएगा भाई, अब अगर data वो अमरीका में लेके चला गया, तो अमेरिका की company को पता है कि फलनिया के account में 2 लाख है, और किसी के account में 2 करोड है, वो company क्या करेंगे, अमेरिका को बेच देगी, तो अमेरिका के परचार वाले क्या करेंगे, उस व्यक्ति को Google, या WhatsApp, या Facebook, या YouTube के थूँ, दो लाख वाले को कम सस्ता कार का परचार दिखाएंगे, हाई कार ले लिजिए, हो कार ले लिजिए, उस लिजिए, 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 लिज सब के बाद सरकार ने कहा कि 22 जुलाई 2021 आज के दिन तक हो जाना चाहिए इस देट तक में भी Mastercard ने नहीं किया आर्बी आई ने कह दिया Mastercard अपने काड को इसू नहीं कर सकता है जितना इसू कर लिया है उसमें कोई दिक्कत नहीं रहेगी Mastercard ने भी कहा कि ठीक है भईया हम कर लेंगे तब तो आर्बी आई ने कहा कि ठीक है यह कर लेना भारत में आई सादा बिल्डिंग मना लेना खूब ज्यादे हाड ड्राइव खरीदना सब को आपस में लिंक करके उसमें खूब अच्छा AC चला कर रख देना तो हम तुम्हें परम ट्रांसपर में देखेंगे आजकल UPI बहुत चला है बैंक में जाएंगे पुछे करना है आटी जीस करना है कि IMPS करना है इसमें क्या अंतर होता है बैंक एकाउंट में भी टाइफ देखिएगा तो सेविंग हो सकता है करेंट हो सकता है रिकरिंग एकाउंट जिसे RD करते है डीमेट एकाउंट जिसमें सेयर मार्केट खुलता है NRI जो बाहर में काम करते हैं उनके लिए एकाउंट तो अलग-अलग एकाउंट में क्या डिफरेंस होते हैं साथ ही आप देखेंगे तो लॉंग टम के लिए जैसे बुढ़ापा में मान के चले पतो भागा दी तो कहां सानी न बोलेंगे तो प्रोविडेंट फंड को सौट कट में क्या कहते हैं पीफ कहते हैं अब इससुरा पीफ जो होता है प्रोविडेंट फंड काई टाइप का होता है एम्प्लाइप प्रोविडेंट फंड प्रोविडेंट फंड प्रोविडेंट फंड प्रोविडेंट फॉंड समझना पड़ेगा इस सब को किसी आउन वीडियो में समझा देंगे आज आपको प्लास्टिक मनी यानि एटीम डेविट कार्ड क्रेडिट कार्डी सब के बारे में समझ में आ गया होगा मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में जैहिन